मुजफ्फरपुर पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर चार अपराध कर्मियों को गिरफ्तार किया है। उनके पास से हथियार और गोली भी बरामद किया गया है। साथ ही लूटे गए लैपटॉप और बाइक भी बरामद किया गया है। उनके निशानदेही पर अन्य अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। मामला जिले के साहिबगंज थाना क्षेत्र का है। दरअसल राकेश कुमार को गुप्त सूचना मिली कि जिले के साहिबगंज थाना क्षेत्र के खोरी पाकर मलंग स्थान के पास कुछ अपराधकर्मी एकत्रित हुए हैं। किसी बड़े आपराधिक घटना को अंजाम देने की फिराक में है। सूचना के आलोक पर त्वरित कार्रवाई करते हुए एक टीम गठित किया गया। गठित टीम के द्वारा उक्त जगह पर छापेमारी की गई। पुलिस ने मौके से चार अपराध कर्मियों को गिरफ्तार किया। उनके पास से दो देसी कट्टा, पांच कारतूस, तीन बाइक, एक लैपटॉप और दो मोबाइल जब्त किया है। गिरफ्तार अपराधियों की पहचान बेरिया निवासी दिनेश साहनी के पुत्र संदीप कुमार, गौड़ा निवासी राजेंद्र सहनी के पुत्र सोनू सहनी, नीरपुर निवासी हरेंद्र सहनी के पुत्र जयप्रकाश सहनी और सुजौला निवासी अवध पासवान के पुत्र लौकुश पासवान के रूप में हुई है। सभी जिले के साहिबगंज थाना क्षेत्र के रहने वाले हैं। बता दें कि गिरफ्तार अपराध कर्मियों के पास से साहिबगंज थाना के कांड संख्या पाँच सौ चौरासी बटा तेईस में लूटी गई लैपटॉप बरामद किया गया है। इसके साथ देवरिया थाना के कांड संख्या तीन बटा चौबीस और दस बटा चौबीस में लूटी गई बाइक भी बरामद की गई है। अपराधियों का पहले से आपराधिक इतिहास भी रहा है। उनके गिरोह के अन्य अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। पूरे मामले पर एसएसपी राकेश कुमार ने बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर चार अपराध कर्मियों को गिरफ्तार किया गया है। उनके पास से हथियार और गोली बरामद की गई है। साथ ही लूटी गई लैपटॉप और बाइक भी बरामद की गई है। उनकी निशानदेही पर अन्य अपराधियों के गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। गिरफ्तार अपराधियों का पहले से आपराधिक इतिहास रहा है।
ओके सर बताएँ सर।
साहिबगंज थाना अंतर्गत खोड़ी पाकर मलंग एक जगह है, जहां पर कल चार अपराध कर्मियों की गिरफ्तारी की गई है।
भैया बीरेगा।
ये चारों ही अपराधकर्मी सरैया अनुमंडल क्षेत्र में, विशेषकर साहबगंज और देवरिया, इन दो थाना अंतर्गत जो भी क्षेत्र हैं उनके अंतर्गत काफ़ी पिछले एक माह के अंदर सक्रिय थे और सीएसपी संचाल संचालकों से और इसके अलावा जो आम नागरिक जाते हैं बाइक से, उनसे लैपटॉप, मोबाइल या छोटी मोटी राशि की छिनैती करते थे। इसी आलोक में एक टीम गठित की गई थी साहिबगंज थानाध्यक्ष के नेतृत्व में, उनके द्वारा इनकी गिरफ्तारी की गई है। चार लोगों में से एक व्यक्ति का नाम संदीप है, दूसरे का नाम सोनू है, तीसरे का नाम जयप्रकाश है और चौथे का नाम लवकुश है। ये चारों ही अपराधकर्मी साहिबगंज थाना के अंतर्गत रहने वाले हैं। इनका आपराधिक इतिहास भी है। अभी तक ये लोग चार कांडों में वांटेड थे और चारों ही कांड जो है वो लूट या छिनैती से संबंधित थे। इनके पास से एक घटना में लूटा गया लैपटॉप है जिसको हम लोगों ने बरामद किया है। इसके अतिरिक्त दो घटनाओं में जो दो मोटरसाइकिल छीनी गई थी उन मोटरसाइकिल को भी जब्त किया है। इनके पास से दो अवैध हथियार भी बरामद किए गए हैं, पांच कारतूस भी बरामद किए गए हैं। इसके अतिरिक्त दो मोबाइल फ़ोन भी जब्त किए गए हैं और एक अन्य बाइक भी जब्त की गई है।
तो इनके
हाँ, इसमें टोटल पाँच लोग थे, एक लोग अभी भागने में सफल रहे हैं, जिनकी गिरफ्तारी के लिए हम लोग प्रयासरत हैं।
पिछले दिनों साहिबगंज में जो घटना हुई थी उनमें इन्वॉल्व हैं लोग।
हाँ, पिछले दिनों जो है साहिबगंज में दो तीन घटनाएं घटित हुई थी, जिनके केस नंबर हैं पाँच सौ चौरासी बटे तेईस और तैंतीस बटे चौबीस। इन हाँ, इसके अतिरिक्त जो है देवरिया थाने में भी इनके ऊपर दो केस हैं, एक है तीन बटे चौबीस और दूसरा है दस बटे चौबीस।
पूर्व में भी सर कोई आपराधिक इतिहास?